Hello everyone, कैसे हो? I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Study With Abhishek. तो Indian Navy MR की जो भर्ती है उसके लिए काफ़ी सारे लोग जो हैं अप्लाई करते हैं, काफ़ी लोग इसके लिए इच्छुक होते हैं इसमें जॉब पाने के लिए। आज की जो वीडियो है ना, वो थंबनेल तो आपने देख लिया होगा और देखने के बाद काफ़ी कुछ आप समझ गए होंगे, पर एक बार फिर से क्लियर कर देता हूँ टॉपिक के बारे में। एमआर भर्ती काफ़ी टाइम बाद आई है और आने वाले टाइम में भी जब आएगी तो उसमें कुछ चीज़ें हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली हैं और वो आपको पता होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Latest Exam Pattern क्या है, एग्ज़ाम कैसे होगा और जो पेपर होगा किस तरीके का होगा, किस लेवल का होगा, क्या कट ऑफ होती है, जो मैंने यहाँ पे लिख रखा है आठ नंबर लाओ एमआर में जॉब पाओ, ये क्या है और इसका मतलब क्या हुआ, ये सारी चीज़ें आपको मैं समझाने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। थोड़ा सा भी वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, क्योंकि स्किप करके शायद बहुत सारी चीज़ें आप मिस कर दोगे जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगी। शुरू करते हैं, पॉइंट पर आता हूँ सीधा और बात करता हूँ। सबसे पहले बात कर लेता हूँ Indian Navy MR के बारे में। एमआर की इस बार की जो वैकेंसी है वो ऑफलाइन हो गई है, आप लोगों को पता है। ऑफलाइन वैकेंसी है जिसमें परसेंटेज वाइज एडमिट कार्ड आएंगे परसेंटेज के हिसाब से। ओके, तो ये चीज़ सबसे पहले न्यूज़ है जो कि आपको मैं बता देता हूँ। अब इसके बाद जो वैकेंसी आएगी वो ऑनलाइन आएगी, जिसमें ऑनलाइन एग्जाम भी होगा। अप्लाई तो आप इसमें भी ऑनलाइन करोगे, बट एग्जामिनेशन के जो हैं वो आसार दिख रहे हैं कि वो ऑफलाइन होगा। आसार का ये कंफर्म है कि ऑफलाइन ही होगा और ये होने वाला है। अब बात करते हैं कि अब क्या होने वाला है आने वाले टाइम में, एमआर की भर्ती में क्या-क्या बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहली और जो अच्छी चीज़ है वो बता देता हूँ कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है और वो अभी यहाँ पे कुछ भी एडेड नहीं है। मतलब ऑफलाइन एग्जाम होगा तो नो नेगेटिव मार्किंग और ऑनलाइन होगा तो शायद नेगेटिव मार्किंग एडेड होगी। फिर भी आठ नंबर की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो क्यों कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ, अब सीधा आप समझ लो कि दो सेक्शन होते हैं इसमें, दो सेक्शन होते हैं, सेक्शन ए होता है, सेक्शन बी होता है। अब सेक्शन ए की बात करते हैं। सेक्शन ए में जो होता है जनरल साइंस होता है और मैथ्स होता है, और सेक्शन बी में जनरल अवेयरनेस। ठीक है, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, दो सेक्शन में, एक सेक्शन में जनरल साइंस और मैथ्स और एक सेक्शन में जनरल अवेयरनेस। टोटल नंबर कितना होता है, पचास नंबर का एग्जाम होता है, पचास क्वेश्चन होते हैं और ये एमसीक्यूज होते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो ये पचास नंबर के पचास क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपसे एग्जाम में। सेक्शन वाइज बोले तो पहले सेक्शन यानी सेक्शन ए की बात की जाए जिसमें जनरल साइंस और मैथ्स होगा उसमें 25 क्वेश्चंस, सेक्शन बी जो कि जनरल अवेयरनेस उसमें 25 क्वेश्चन, 25 25 क्वेश्चन 25 25 नंबर के लिए। अब अगर बात की जाए क्या सेक्शन वाइज पास होना इंपॉर्टेंट है, जी हाँ बिल्कुल सौ परसेंट। अगर आप सेक्शन वाइज पास नहीं होते हो तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है, आप पास नहीं मानो माने जाओगे। तो सेक्शन वाइज जो एक मिनिमम कट ऑफ होगी उसको पार करना इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
अब आते हैं पॉइंट पे कि क्या होता है एग्जामिनेशन। अब एग्जामिनेशन लेवल की बात कर लेते हैं। एग्जामिनेशन लेवल टेंथ पास का और आगे का थोड़ा इजी ही नज़र आ रहा है मुझे एग्जामिनेशन लेवल। एग्जामिनेशन लेवल वैसे भी इजी होता है, जनरल अवेयरनेस भी काफ़ी अच्छा होता है और जनरल साइंस जनरल मैथ्स भी काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है। जनरल कंपटीशन के लिए जो अर्थमेटिक पढ़ते हो वही होता है, उसी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब आठ नंबर की बात पे आते हैं। आपको मैं बता देता हूँ, ध्यान से सुनना मेरी बात को। आठ नंबर जो है ये मिनिमम कटअप बता रहा हूँ। अब कैसे आपके लिए अगर प्रीवियस एग्जाम्स को देखा जाए तो चार नंबर और चार नंबर, यानी दोनों सेक्शन में चार चार नंबर Minimum Passing Marks की कटऑफ होती है, जो कि जब आप लॉग इन करोगे तो वहाँ पे लिखा होता है। बट ये मिनिमम कटऑफ होती है, पासिंग मार्क्स मिनिमम होता है, पास माने जा सकते हो आप। लेकिन अब एक और कट ऑफ होती है, वो होती है आपके स्टेट के अकॉर्डिंग। तो जो एएमआर की वैकेंसी होती है, एएमआर की जो कट ऑफ जाती है वो स्टेट वाइज जाती है। अब स्टेट वाइज क्या होता है, जैसे कि उड़ीसा में पच्चीस मार्क्स हैं तो ज़रूरी नहीं है कि पंजाब में भी पच्चीस नंबर हो, वहाँ पे बाईस नंबर पे भी पास हो सकता है बंदा, ठीक है। यही होती है स्टेट वाइज कट ऑफ। ये डिपेंड करता है आपके स्टेट के अकॉर्डिंग, आपके स्टेट में वैकेंसीज कितनी है और आपके स्टेट में कट ऑफ कितनी जा रही है। लेकिन जो इनिशियल कट ऑफ होती है वो चार नंबर एक सेक्शन के, चार नंबर दूसरे सेक्शन के, ये चार चार नंबर that is eight number. अब फ़ायदा समझना ये चार नंबर की पासिंग कट ऑफ का। पच्चीस पच्चीस नंबर का एग्जाम होता है। मान लो कि आपका जनरल अवेयरनेस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और आप पच्चीस में से तेईस कर देते हो जनरल अवेयरनेस में, तेईस नंबर ला देते हो जनरल अवेयरनेस में, आपके स्टेट की कटअप गई है ट्वेंटी सेवन मार्क्स। कितनी गई है? Twenty seven marks. और आपने क्या करा, आपने ला दिया जो आपका जनरल साइंस और मैथ्स है वो थोड़ा वीक है, वीक सेक्शन है और उसमें आप ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाओ, आ, लेकिन ऐसा हुआ कि आपने आ, पाँच नंबर ला दिया इसमें, ठीक है। तो पाँच नंबर तेईस और पाँच ये अट्ठाईस नंबर हो गया, आप पास हो गए अपने स्टेट से, आपके स्टेट के कट ऑफ के अकॉर्डिंग, और आप सेक्शन में भी पास हो गए पाँच नंबर के साथ। अगर आप चार भी ला देते हो तो तेईस प्लस चार सत्ताईस नंबर बन रहे हैं, यानी आप पास हो गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बताता हूँ और एक चीज़, अब नुकसान समझ लो आपका। मान लो जनरल अवेयरनेस का ही सेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और आपने पच्चीस पच्चीस कर दिया, यानी जनरल अवेयरनेस में पच्चीस आउट ऑफ पच्चीस, आपके स्टेट की जो कट ऑफ है वो चली गई ट्वेंटी नाइन मार्क्स। मान लो आप यूपी से हो और आपके स्टेट की कट ऑफ उनतीस गई है, जो कि सपने में भी नहीं जाएगी, सोचना भी मत, ज़्यादा जाएगी, तो ट्वेंटी नाइन। अब आपने ट्वेंटी फाइव कर दिया एक सेक्शन में और दूसरे सेक्शन में आपने तीन नंबर ही स्कोर करा, यानी आपका दूसरा सेक्शन बिल्कुल ही ख़राब था, बिल्कुल भी आपने तैयारी नहीं की थी उसके लिए, और मात्र तीन नंबर आपने स्कोर करा। अब आपका टोटल कितना हुआ, पच्चीस प्लस तीन, अट्ठाईस नंबर, जबकि आपको पासिंग के लिए कितना चाहिए, ट्वेंटी नाइन मार्क्स। तो ये आप फेल हो गए। अब एक और चीज़, एक और चीज़ इसी के अकॉर्डिंग समझ लेना जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वैसे एक वीडियो मैंने इसके पहले भी दी थी जो काफ़ी थोड़ी पुरानी हो गई, जिस वजह से शायद आपकी नज़र ना गई हो उस पर। अब यहाँ ध्यान से समझना, मान लो आपके स्टेट की कटअप गई है ट्वेंटी सिक्स मार्क्स, ठीक है, आपने एक सेक्शन में कर दिया ट्वेंटी 23 मार्क्स, ठीक है। मान लो आपने 23 कर दिया एक सेक्शन में, ठीक है, दूसरे सेक्शन में आपने कर दिया 3 मार्क्स, आपका हो गया 26, आपके स्टेट की कट ऑफ है 26, ठीक है, 26 26 सेम हो गया, बट आप फेल होंगे, आप फेल होंगे, आप पास नहीं माने जाएंगे क्योंकि आपने एक सेक्शन में कम स्कोर करा है। तो कुछ इस तरीके से चीज़ें होती हैं। बट हाँ, यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बोलूँगा कि 8 नंबर वाला जो है, 4-4 नंबर एक सेक्शन में मिनिमम जो कट ऑफ होती है, ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा पहुँचा देती है, खासकर उन बंदों को लाइक जो गुजरात से हैं, जो आसाम से हैं, जहाँ कट ऑफ थोड़ी लो जाती है, तो वो कट ऑफ के बारे में भी आगे की वीडियोज़ में बात करूँगा। और अगर मोस्टली बात की जाए तो जो यूपी हो गया, बिहार हो गया, राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश, इन स्टेट्स में थोड़ी कट ऑफ अपर जाती है, यानी ऊपर जाती है, झारखंड ये सब में। बाकी स्टेट्स जो हैं महाराष्ट्र, उसके बाद तमिलनाडु, आसाम, इन सब राज्यों में, पंजाब, इन सब में कट ऑफ कम जाती है। तो इस तरीके से कट ऑफ लगती है इस बेस पे। और 8 नंबर अगर आप लाते हो तो आपकी जॉब पक्की हो सकती है कुछ कुछ राज्यों में। 8 नंबर पे तो बिल्कुल भी सोचना भी मत, बट 8 नंबर में से एक में मान लो आप 4-5 नंबर ला देते हो और दूसरे में काफ़ी अच्छा कर देते हो, तो कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ पे कट ऑफ आप क्लियर कर जाओगे। तो कट ऑफ क्लियर करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये 4 नंबर जो सेक्शन वाइज होते हैं। अब अगर आगे बात करें तो नेगेटिव मार्किंग ऑनलाइन एग्जाम्स में होती है, जिसमें पॉइंट टू फाइव मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग एडेड होती है। तो ये इस तरीके से कुछ एग्जामिनेशन होता है आपका, पूरा पैटर्न यही है। 10th class का सिलेबस होता है जिसमें हिस्ट्री, जनरल अवेयरनेस की बात करें, history, geography, civics, important national facts, important international facts, उसके बाद अगर बात करें फुल फॉर्म्स, ये सारे क्वेश्चन इस टाइप के एब्रीविएशन जो होते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन, स्पोर्ट्स संबंधी, ये सारे क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस में। जनरल साइंस नॉर्मल होती है जो 10th level की, 10th base की होती है जनरल साइंस वो होती है। और मैथ्स की बात करूं तो मैथ्स आपका जो जनरल कंपटीशन का मैथ है, अगर आपने एयरफोर्स वाई ग्रुप का मैथ देखा हो तो उस टाइप की मैथ्स होती है, बहुत ही इजी टाइप की मैथ्स होती है। तो कुछ इस तरीके का लेवल होगा एग्जाम का, इस तरीके की चीज़ें होने वाली है आने वाले टाइम में। नेवी एमआर की जॉब आपके लिए काफ़ी ईजी है। और एक चीज़ मैं बताऊँ, नेवी एमआर में क्यों 400 वैकेंसीज के लिए 5-5 6-6 लाख लोग अप्लाई कर देते हैं, क्यों लोग डिमोटिवेटेड हो गए हैं 2 सालों में? Because navy MR काफ़ी बंदों के लिए आसान होती है। पहली चीज़ आपको बता देता हूँ नेवी में क्या है, नेवी एमआर में, नेवी एमआर में अगर आप 10th पास होते हो तो आपके लिए सीधा अप्लाई करने का मौका है, ठीक है। उसके बाद एडमिट कार्ड आपको मिल जाते थे। उसके बाद अगर हम बात करें तो एग्जामिनेशन ज़्यादा टफ नहीं होता है, एग्जामिनेशन ईजिली आप क्रैक कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसी वजह से कोई वैसे ही नहीं बोलता कि ये जॉब चाहिए, ये वैकेंसी चाहिए, ये क्यों नहीं आ रही है, रोता है, उसके पीछे कुछ वजह होती है। तो ये सबसे बड़ी चीज़ है। अब आपको थोड़ी तैयारी के बारे में बात कर लेता हूँ।
तैयारी आपको कैसे करनी है इसके लिए, इसके लिए ज़्यादा बुक्स लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप नॉर्मल बुक्स से पढ़ाई कर सकते हो। बुक के लिए वीडियो मैंने बनाई है, वैसे बोलोगे तो आगे भी बना दूंगा। और साथ ही साथ जो मैं क्लासेस लेता हूँ ना, जितनी मेरी क्लासेस हैं, जितने मेरे प्रैक्टिस सेट्स हैं, जो कि फुल प्रैक्टिस सेट मैंने ले रखा है पहले, वो देख लो। उसके बाद अब जो प्रैक्टिस सेट्स अपलोड करूँगा वो देख लेना, जो मैं लास्ट में पीडीएफ दूंगा वो देख लेना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराऊंगा वो देख लेना। बस आपके लिए क्लियर होना ईजी हो जाएगा, आप आराम से क्लियर कर पाओगे। यही करना है और कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। जो भी ज़रूरत होगी मैं आप लोगों से शेयर करता रहूँगा। डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है, ग्रुप का लिंक है, जाओ ज्वाइन करो, फ़ायदा उठाओ। ग्रुप में कुछ पूछोगे तो मैं बता भी पाऊँगा वहाँ पे आप लोगों को, और जल्दी ही आपके लिए परसेंटेज की वीडियो लेकर आऊँगा। अभी के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखो, अपनी फैमिली का ख्याल रखो, और कोई गलती हो गई हो तो उसको करेक्ट कर देना कमेंट सेक्शन में। और बस मिलता हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much. और शेयर ज़रूर कर देना, लाइक भी कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय।